हमारे सभी दर्शकों और भक्तों का मैं पौड़ी के हनुमान मंदिर से स्वागत करता हूँ। मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं मंदिर के पुजारी श्री सुमन थपलियाल जी, जो हमें मंदिर से जुड़ी हुई कुछ रोचक बातें बताएँगे। और इस मंदिर में एक ऐसा रहस्य है जो हमारे पीछे आप देख रहे हैं, हनुमान जी का विग्रह, हनुमान जी की मूर्ति, इससे जुड़ा हुआ एक ऐसा रहस्य है, शायद वो हमारे दर्शकों को पता नहीं था और हमें पूरी उम्मीद है कि एक बार उन्हें इस रहस्य का पता चलेगा तो यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी होगी। तो सबसे पहले मैं थपलियाल जी, पुजारी जी से कुछ इस मंदिर के इतिहास के बारे में जानना चाहूँगा कि कब ये मंदिर बना, किसने इस मंदिर का निर्माण किया था और उसके बाद हम जानना चाहेंगे कि इस मूर्ति से जुड़ा हुआ वो क्या रहस्य है जो अभी तक हमारे दर्शकों को और श्रद्धालुओं को शायद पता नहीं था।
ये मंदिर को स्वर्गीय श्री सिब्बू घिल्डियाल जी ने बनवाया है अपनी बेटी की स्मृति में।
जी। हम्म।
और ये जो हमारी हनुमान जी की ये मूर्ति है तो इस इस मूर्ति का वो ये है कि इसको बाबा नीम करोली महाराज जब कभी 1971 या बहत्तर के आसपास बताते हैं लोग, जब पौड़ी आए थे तो वो इस मूर्ति को बाबा जी लाए थे, जैसा कि हम हमने सुना है।
जी।
तो उसके बाद तब बाबा जी की उससे ये सिद्धि सिद्धि माँ की प्रेरणा से श्री सिब्बू घिल्डियाल जी ने अपनी बेटी प्राची की स्मृति में चार जुलाई उन्नीस सौ बयानबे को इस मंदिर की स्थापना की है। और तब से यहाँ पे हर बार चार जुलाई के दिन बहुत विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता है।
तो आ, इस मूर्ति को बाबा लेकर आए थे या आ, हमने सुना है कि बाबा कुछ विग्रह खुद भी बनाते थे, कुछ मूर्तियाँ बाबा ने खुद भी बनाई है जैसे?
बाबा जी लेके आए थे, ऐसे बताते हैं कि इसको जो हमारा ऊपर जो ये किंग मंदिर है तो वहाँ पे ये मूर्ति रखी हुई थी, इसकी प्राण प्रतिष्ठा वगैरह कुछ नहीं हुई थी।
जी। अच्छा।
तो उसके बाद ये माता जी ये सिद्धि माता जी ने उनको वो बोला कि आप अपनी, उनके एक बालिका की डेथ हो गई थी काफ़ी छोटे में तो उनकी याद में उन्होंने तब सिद्धि माता जी ने श्री स्वर्गीय श्री श्री घिल्डियाल जी के लिए बोला कि आप एक हनुमान मंदिर की स्थापना कीजिए और उसके बाद तब चार जुलाई उन्नीस सौ बयानबे के दिन ये मंदिर की स्थापना हुई है।
जी। तो मैं सभी श्रद्धालुओं और दर्शकों को बता दें कि जैसे हमें थपलियाल जी ने बताया कि यह मूर्ति इसको खुद बाबा नीब करोरी या जिनको नीम करोली या गुरुदेव बहुत से नामों से उन्हें जाना जाता है, कभी कंबल वाले बाबा भी उन्हें कहा जाता है।
तो इस मूर्ति की ये विशेषता कि वो अपने हाथों से उस, इस मूर्ति को यहाँ पर लेके आए और हो सकता है अपने हाथों से उन्होंने इस मूर्ति का निर्माण भी किया होगा। इस इस बात से आप समझ सकते हैं कि कितनी महत्वपूर्ण यह मूर्ति हो जाती है, क्योंकि यदि आप वाइब्रेशंस या तरंगों में विश्वास करते हैं तो इस मूर्ति को कभी बाबा के शुभ हाथों ने छुआ होगा। और जैसा थपलियाल जी भी हमें बताते रहते हैं कि यहाँ पर आने वाले लोगों के सभी कार्यों की सिद्धि होती है।
हम्म।
इस बारे में कुछ
हाँ जी, बहुत कुछ लोग तो ऐसे हैं कि कोई दस साल बाद आता है, कोई पंद्रह साल बाद आता है, क्योंकि मेरे घर पास में होने के कारण मैं मंदिर से बराबर जुड़ा हूँ तो लोगों से मेरे अभी तो मैं पिछले तीन साल से फ़िलहाल हूँ यहाँ पे मैं।
जी। जी।
तो उससे पहले भी हम लोगों को सुना करते थे कि बहुत वो है यहाँ बहुत ही मतलब सिद्ध मंदिर है।
जी। और जो हमारे दर्शक बाबा नीब करोरी के बारे में नहीं जानते हैं, तो कैंची धाम जहाँ पर पिछले दिनों विराट कोहली वर्ल्ड कप में ऐतिहासिक इनिंग्स पाकिस्तान के खिलाफ खेलने के बाद गए थे, जहाँ पर उनका विश्वास है और कभी एप्पल के स्टीव जॉब्स और ऐसे बहुत से बड़े नाम हैं, बहुत से राष्ट्रपति बाबा के आशीर्वाद से बने, बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े अधिकारी सब बाबा के भक्त थे और जो बाबा की लीलाएँ थी उनके साक्षी बने थे। तो सभी पौड़ी के आसपास के जितने भी लोग हैं और जिनके लिए कैंची धाम जाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि लंबा डिस्टेंस है, यहाँ से पहले ड्राइव आपकी हल्द्वानी तक, हल्द्वानी से फिर भीमताल और भीमताल से ऊपर कैंची धाम जाने में काफ़ी समय लग जाता है, कम से कम आठ से दस घंटे की ये ड्राइव है और एक दिन में लौटना मुश्किल भी नहीं हो पाता। तो हमारे सभी श्रद्धालु और दर्शकों को हम बता दें कि आप बाबा के वो जो वाइब्रेशन, वो जो तरंगे हैं, उनका आनंद यहाँ पर ले सकते हैं। एक बहुत ही रमणीक और बहुत ही सुंदर यह मंदिर है और यहाँ पे आप, यहाँ पर आकर आपको एक बहुत ही धार्मिक, आध्यात्मिक और एक सुखद अनुभूति होती है। जब भी आपको समय मिले तो आप यहाँ पर मंदिर पर अवश्य आइए, आपको यहाँ पर थपलियाल जी मिलेंगे और वह पूजा अर्चना वगैरह में आपकी पूरी सहायता करेंगे। आइए और दर्शनों का लाभ उठाइए। धन्यवाद।